Hello everyone, welcome back to Reyansh's Plants N Pots. दोस्तों हाजिर है एक और इन्फॉर्मेटिव यूज़फुल वीडियो लेके आपके लिए। अगर आपका मनी प्लांट भी ऐसे झाड़ीनुमा हो गए हैं, अब तक आपने उसे कोई सपोर्ट नहीं दिया हुआ था, तो ये वीडियो आपके लिए है। बिना किसी माली की हेल्प के आप खुद ही इसको मॉस स्टिक पर सेट कर सकते हो। कटिंग से लगाया हुआ ये नियॉन मनी प्लांट यानी कि तोतिया रंग का मनी प्लांट, मेरा सिर्फ एक ही स्टेम है जो बहुत लंबा जा रहा है और करीब 12 फीट से भी ज़्यादा इसकी लंबाई हो गई है। तो ये इसमें अब छोटी छोटी सी ब्रांच एक दो जगह से आने लगी है, लेकिन टाइम है कि इसको रिपॉट कर दिया जाए दूसरे पॉट में मॉस स्टिक लगा के, क्योंकि इसमें बहुत टाइम से लगा हुआ है तो ज़्यादा कुछ न्यूट्रिशन मिल नहीं रहा है और खाद मैं इस छोटे से गमले में अच्छे से ऐड नहीं कर पाती हूँ। ये है हमारी मॉस स्टिक जो मैंने कभी चालीस रुपये की ली थी और इस गमले में हमें लगाना है। ये बारह इंच का पॉट है। तो दोस्तों मॉस स्टिक की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। इसको मॉस स्टिक बोलते इसलिए क्योंकि इसके अंदर मॉस यानी कि जो ग्रीन कलर का वेलवेटी सा ग्रास होता है जो नमी वाले एरिया में होता है वो इसमें भरा होता है। साथ ही इसमें थोड़ी सी मिट्टी, सूखी टहनियाँ, लकड़ी, पत्ते भी भर देते हैं ताकि जब इस पर पानी पड़े तो प्लांट की जितनी भी एरियल रूट्स हैं उनको नमी मिले और थोड़ा सा न्यूट्रिशन भी मिले, क्योंकि ये खाद का भी काम करता है। घर पे जो आप डीआईवाई स्टिक बनाते हो वो मॉस स्टिक नहीं होती है अगर उसमें मॉस नहीं भरा हुआ है तो वो सिर्फ सपोर्ट स्टिक है। जूट वाला भी अच्छा होता है क्योंकि उसमें नमी बनी रहती है अगर आप उसको भिगो देते हो। बाकी के जो भी सपोर्ट स्टिक होती है वो सिर्फ सपोर्ट के लिए है, उनसे न्यूट्रिशन कुछ नहीं मिलता है। तो ये हो गई मॉस स्टिक की बात। मॉस स्टिक के भी अलग अलग साइज़ आते हैं। मेरे पास ये छोटे वाला है, एक और बड़ा सा रखा है। और जब भी कभी नर्सरी जाएं अगर आपको कम रेट पर मिल रही है तो मॉस स्टिक ज़रूर लेके रख लीजिए, ये बहुत सारे पौधों के काम आता है। तो चलिए अब देर नहीं करते हैं और इसको मैं कैसे इसको सेट करना है वो दिखा देती हूँ। टोटल पंद्रह मिनट मुझे लगे थे इस पूरे प्रोसेस में, जिसको कि मैंने वीडियो में फास्ट फॉरवर्ड करके आपको दिखाऊंगी। तो देर नहीं करते हैं और प्रोसेस शुरू करते हैं। सबसे पहले तो क्या कर लेना है कि आपका जो प्लांट जिस भी गमले में लगा है उसकी मिट्टी को थोड़ा सा छुटा लेना है। तो मैंने एक चाकू का यूज़ किया हुआ है ताकि वो मिट्टी इसकी सतह से अच्छे से हट जाए। उसके बाद मैं इसको उल्टा करके टैप टैप करके इसमें से निकालने की कोशिश करूँगी, क्योंकि मैं नहीं चाहती इसकी इसका पूरा रूट बाउल खुल जाए और मेरा इतना लंबा प्लांट ख़राब हो जाए। और इसको लगाते हुए मैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज जैसे हो रही थी क्योंकि मुझे मॉस स्टिक लगानी थी। तो पहले मैंने क्या किया कि इसको मैंने रख दिया, फिर मैंने सोचा कि अरे मॉस स्टिक इसमें कैसे लगेगी, फिर दोबारा से निकाला, फिर से निकाला। तो प्लीज़ कंसंट्रेट होके काम करें, मेरी तरह गड़बड़ ना कर दे आप। अभी देखिए मैं ऐसे ही कर रही हूँ। फिर मेरे दिमाग में आया कि ओ ये तो रेतीली मिट्टी में लगा हुआ है तो इसमें मॉस स्टिक तो आराम से इसके अंदर पहुँच जाएगी। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको लाइट वेट सॉइल मिक्सचर ही बनाना चाहिए इसके लिए। और अगर आपके पास कोई खाद नहीं है <clears throat> सॉरी तो आप उसको बाद में ऐड कर सकते हैं। जैसे ये मेरे ब्रदर ने एक मिक्सचर दिया है जिसमें कि तीन चार तरह के खाद फर्टिलाइज़र मिले हुए हैं। मुझे नहीं पता कि ये क्या है इसमें, लेकिन है बहुत सारी चीज़ें हैं न्यूट्रिशन के लिए। तो मैंने थोड़ी सी तो दो चम्मच डालना था, कुछ मैंने इसमें नीचे की सॉइल में डाल दिया, कुछ मैंने ऊपर की सॉइल में मिला दिया है। आप कोशिश करें कि ऑलरेडी एक अच्छा सॉइल मिक्सचर बना दे जिसमें बहुत सारी चीज़ें vermi compost cow dung compost bone meal वगैरह सब पड़ा हुआ हो। अब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है कि हमें इसको लपेटना कैसे है, बिना कोई पत्ता कोई स्टेम तोड़े बहुत इजीली आपको लगाना है और ऊपर से कोई भी धागे वगैरह से इसको बांध दीजिए ताकि ये खुले ना। सेट हो गया है। कोशिश करिएगा कि जिसकी इसकी जितनी एरियल रूट्स हैं वो इसमें मॉस स्टिक की तरफ रहे। अब बारी आती है इसको शावर करने की। अच्छे से शावर करिए इसकी मॉस स्टिक को भी बहुत अच्छे से भिगोइए। पानी देने के बाद आपको ये छाया में ही रखना है, ध्यान रखें कि धूप में नहीं रखना, क्योंकि रिपोर्टिंग के बाद अगर आपने मनी प्लांट को डायरेक्टली रख दिया धूप में तो प्लांट मुरझा जाएगा और बहुत चांस है कि उसकी पत्तियाँ पीली होकर सारे गिर जाएंगी। तो गमले में पानी बहुत अच्छे से देने के बाद और इसको पूरा तरबतर कर दीजिए। नेक्स्ट पानी आप तभी देना जब इसकी मिट्टी थोड़ी सी सूख जाए। हाँ, बीच में आपको इसकी मॉस स्टिक को गीला करता रहना है, शॉवरिंग करते रहना है पानी का। तो इस तरह से स्प्रे बॉटल से इसको अच्छे से नहला दीजिए। और जब भी आपको ये थोड़ा सा डाउट हो कि रिपोर्टिंग करने के बाद जब ये छः सात दिन हो जाए उसके बाद कहाँ रखना है, तो हमेशा आपको मनी प्लांट के लिए ऐसी जगह चुननी है जो छायादार हो, क्योंकि अगर मनी प्लांट ज़मीन में लगाए धूप में तो वो सर्वाइव कर जाता है, लेकिन जब धूप बहुत डायरेक्ट अभी गर्मी में पड़ेगी, डायरेक्टली पूरे दिन की धूप में, उसके ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। तो मुझे तो क्योंकि छाया में ही रखना है, यहाँ पर मैंने पहले रखा हुआ था और यहीं पे मैं दोबारा से इसको सेट करूँगी। तो चलिए, ये हमारा एक डीआईवाई स्टैंड था जो मैंने बनाया था और इसको मैंने यहाँ पे देखिए रख दिया है। और ये बाथरूम का जो गेट था इस पे मैंने पिन की हेल्प से पहले इसको लगाया हुआ था, लेकिन क्योंकि मैं दीवार पे इस पर स्प्रे नहीं कर पाती थी तो उसके पत्ते ज़्यादा गंदे हो जाते थे। अभी ये जगह इसकी बिल्कुल ठीक है, इसकी ग्रोथ यहाँ बहुत अच्छी हो रही है और मैं उम्मीद करती हूँ कि जो भी मैंने इसमें खाद वगैरह फर्टिलाइज़र डाला है उसका पूरा पूरा न्यूट्रिशन इस प्लांट को मिले। और रोशनी अच्छी आती है यहाँ, दोपहर के बाद धूप भी आती है तो इसको रोशनी की कोई कमी नहीं रहेगी। खाद वगैरह मैंने इसको डाल दिया है। अपने घर में कोई एक ऐसा आइडियल स्पेस अपने प्लांट के लिए, इंडोर प्लांट के लिए चुने जहाँ से आपको बार बार हटाना ना पड़े।
और आगे आने वाले सीज़न में बरसात में इसको बारिश का पानी ज़रूर दे। अभी खाद दे दिया है तो अभी बीच में समर में खाद देने की कोई ज़रूरत नहीं है। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी होगी। तो आप भी कोशिश करिए कि बिना माली की हेल्प के मोसी स्टिक लाकर खुद से ही उसको सेट करने की कोशिश करें। दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। Happy gardening, go green.